नमस्कार, आप देख रहे हैं राठ न्यूज़। रुक करते हैं आज की सनसनीखेज खबर की तरफ जो अलवर के किशनगढ़ बास से आ रही है, जहां पर विधवा की पंद्रह साल की बेटी से रेप, दो युवकों ने तीन महीने में नौ बार किया दुष्कर्म, प्रेग्नेंट हुई तो दाई से बच्चा गिरवाया, दिल्ली की झुग्गियों में जाकर छिपे दरिंदे, बच्चा गिराने वाली महिला समेत छह लोग गिरफ्तार। आपको बता दें, अलवर के किशनगढ़बास में एक विधवा महिला की पंद्रह साल की बेटी से कई महीनों तक बलात्कार कर जबरन गर्भपात कराने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। मामले में पुलिस की गंभीरता ने बलात्कार के आरोपी, गर्भपात कराने वाली महिला और इसमें सहयोग करने वाले कुल छह लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस की बड़ी भूमिका यह रही कि पीड़ित परिवार मुकदमा दर्ज कराने से डर रहा था। पुलिस को पता लगा तो नाबालिग व उसकी मां को समझाया कि बिना मामला दर्ज कराए दोषियों को सजा नहीं मिलेगी। पुलिस के समझाने के बाद परिवार के लोगों ने सोमवार रात करीब साढ़े नौ बजे मुकदमा दर्ज कराया। आरोपी दिल्ली की तरफ फरार हो गए थे। इसके बाद पुलिस रात में ही उनका पीछा कर दिल्ली पहुंची और सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने बताया कि आरोपी राकेश उर्फ काली और गुरमीत उर्फ मिन्ना ने नाबालिग से मार्च व मई माह में कुल नौ बार दुष्कर्म किया, जिसके कारण नाबालिग प्रेग्नेंट हो गई। जब नाबालिग करीब साढ़े तीन माह की गर्भवती हो गई तब उसकी मां को आभास हुआ। वह अस्पताल लेकर गई। उससे पहले बेटी ने पूरी कहानी बता दी। इसके बाद बलात्कार के आरोपी व तीन अन्य लोगों ने जबरन उसका गर्भपात किशनगढ़ में ही करा दिया। किशनगढ़बास में दाई का काम करने वाली महिला ने गर्भपात कराया, पुलिस ने उसे भी गिरफ्तार कर लिया है। इस तरह नाबालिग से रेप करने के मामले में दो आरोपी राकेश उर्फ काली, गुरमीत उर्फ मिन्ना और गर्भपात कराने में तीन सहयोगी सुरजीत, गुरमीत उर्फ गुम्मा, सुनील व गर्भपात करने वाली महिला सहित छह जनों को गिरफ्तार कर लिया है। एसपी राममूर्ति जोशी ने बताया कि उनको मुखबिर से सूचना मिली थी कि नाबालिग से बलात्कार के बाद गर्भपात कराया गया है। पुलिस को परिवार के ही कुछ लोगों से इसकी जानकारी मिली। इसकी पुष्टि होने के बाद पुलिस ने नाबालिग व उसकी मां को समझाया। इसके बाद उन्होंने बलात्कार के आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। मामला दर्ज होने के बाद पुलिस आरोपियों की गिरफ्तारी में रात भर दौड़ती रही। छह टीमें गठित की। पुलिस ने छह आरोपियों को पकड़ने के लिए छह टीम गठित की, जिनमें से दो टीम तो दिल्ली में पहुंची, जहां कच्ची बस्ती में जाकर छिपे आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। रात में अन्य सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। मंगलवार सुबह करीब साढ़े सात बजे पुलिस का ऑपरेशन पूरा हुआ। इसके बाद पुलिस अधिकारियों ने पूरे मामले का खुलासा किया। महिला अत्याचार एवं उत्पीड़न पर पुलिस की इस कार्रवाई की आमजन ने तारीफ की। उनका कहना है कि इस तरह पुलिस को बिना किसी दबाव के आगे आकर जघन्य अपराध के आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करने की जरूरत है। इस खबर के संदर्भ में देखिए ये खास रिपोर्ट।
किशनगढ़बास थाना क्षेत्र में एक नाबालिग के साथ दुष्कर्म हुआ था। इसमें परिवारजन मामला दर्ज नहीं करवा रहे थे। पुलिस ने संवेदनशीलता के साथ कार्रवाई करते हुए परिवार के साथ काउंसलिंग की और मामला दर्ज करवाया और त्वरित कार्रवाई कर मामले के छह आरोपी, जिनमें दो दुष्कर्म के आरोपी, तीन अवैध रूप से गर्भपात करवाने के आरोपी और एक गर्भपात करवाने वाली महिला को गिरफ्तार किया गया। श्रीमान एसपी साहब के निर्देश में भिवाड़ी पुलिस द्वारा महिला अत्याचार एवं उत्पीड़न पर प्रभावी कार्रवाई की जाती रहेगी।